Hello friends, good morning to all of you. Welcome to IAIT smart learn. आज मैं आपको Class 12th केमिस्ट्री का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव बताने जा रही हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, ठोस पदार्थ के चुंबकीय गुण से आप क्या समझते हैं? उत्तर है, ठोस पदार्थ के चुंबकीय गुण निम्नलिखित है। पहला, ठोस पदार्थ का चुंबकीय गुण उसके चुंबकीय आघूर्ण पर निर्भर करता है। दूसरा, पदार्थ परमाणु से बना होता है और परमाणु में नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। तीसरा, इलेक्ट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं, इसीलिए ठोस पदार्थ में चुंबक के गुण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वारनाशक और प्रतिरोधी क्या है? उत्तर है, ज्वारनाशक यह रासायनिक पदार्थ जिसका उपयोग बुखार में शरीर के तापमान को कम करने में किया जाता है, उसे ज्वारनाशक कहते हैं, जैसे पैरासीटामोल, फिनासिटी। प्रतिरोधी वे रसायन जो सूक्ष्मजीवों की वृद्धि को रोकता है, उसे प्रतिरोधी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानक इलेक्ट्रोड विभव किन किन बातों पर निर्भर करता है? उत्तर है, मानक इलेक्ट्रोड विभव निम्नलिखित बातों पर निर्भर करता है। पहला, धातु और आयनों की प्रकृति पर। दूसरा, विलयन में आयनों की सांद्रता पर। तीसरा, ताप पर। चौथा, उत्पन्न गैसीय पदार्थ के दाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्रमण तत्व रंगीन यौगिक बनाते हैं क्यों? उत्तर है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के उपस्थिति के कारण संक्रमण तत्व रंगीन यौगिक बनाते हैं, जैसे Z N F E, C U F two इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फास्फोरस के अपरूप को लिखें। उत्तर है, फास्फोरस के निम्नलिखित अपरूप है। पहला श्वेत फास्फोरस, दूसरा लाल फास्फोरस, तीसरा काला फास्फोरस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लायोफिलिक कोलाइड या द्रव स्नेही या द्रवरणी किसे कहते हैं? उत्तर है, वे पदार्थ जो द्रव या परिक्षेपण माध्यम के संपर्क में आने पर आसानी से कोलाइडी विलयन बना लेता है उसे लायोफिलिक कोलाइड या द्रव स्नेही या द्रवरणी कहते हैं। इसके कोलाइडी विलयन में अस्थायी होते हैं क्योंकि परिक्षेपण माध्यम या परिक्षेपित व्यवस्था के बीच आकर्षण बल लगता है, जैसे गोंद, स्टार्च, प्रोटीन इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत फास्फोरस या सफ़ेद फास्फोरस किसे कहते हैं? उत्तर है, यह अल्प पारदर्शी मोम की तरह मुलायम ठोस होता है। यह जल में अविलेय है। यह कार्बन डाइसल्फाइड में विलेय है या अंधेरे में दीप्त अर्थात चमकता है। सफ़ेद फास्फोरस को अक्रिय वायुमंडल में NaOH के साथ गर्म करने पर घुलकर फॉस्फीन बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सफ़ेद फास्फोरस के गुणों को लिखें। उत्तर है, सफ़ेद फास्फोरस के निम्नलिखित गुण हैं। पहला, सफ़ेद फास्फोरस विषैला होता है। दूसरा, यह जल में अविलेय और कार्बन डाइसल्फाइड में विलेय होता है। इसे जल में एकत्रित किया जा सकता है। तीसरा, यह अंधेरे में चमकता है। चौथा, यह वायु के संपर्क में आने से जलने लगता है। जलने लगता है, जलने टाइप करने में मिस हो गया है।
पांचवा, सफ़ेद फास्फोरस बहुत क्रियाशील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल फास्फोरस किसे कहते हैं? उत्तर है, लाल फास्फोरस सफ़ेद फास्फोरस से कम क्रियाशील होता है। जब सफ़ेद फास्फोरस को अक्रिय वातावरण में 300 डिग्री सेल्सियस पर या 573 केल्विन के तापमान पर गर्म करते हैं तो लाल फास्फोरस प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल फास्फोरस के गुण को बताएँ। उत्तर है, लाल फास्फोरस लाल रंग का ठोस है। दूसरा, यह सफ़ेद फास्फोरस से कम क्रियाशील होता है। तीसरा, लाल फास्फोरस जल और कार्बन डाइसल्फाइड दोनों में अविलेय होता है। चौथा, लाल फास्फोरस अंधेरे में चमकता है। पांचवा, लाल फास्फोरस में लोहे जैसी धूसर चमक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोलर की चालकता क्या है? उत्तर है, किसी विद्युत अपघट्य के एक ग्राम अणु के घोलने पर जो विलयन की चालकता प्राप्त होती है उसे विलयन की मोलर चालकता कहते हैं। इसे आणविक चालकता भी कहते हैं। इस तरीके से मैंने आपको केमिस्ट्री का सब्जेक्टिव कंप्लीट करा दिया है। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।